दोस्तों अगर आप एक वीडियो क्रिएटर हो, चाहे वो किसी भी प्लेटफॉर्म पर हो, लाइक TikTok हो, instagram हो, Facebook हो या फिर यूट्यूब हो, तो दोस्तों आप एक वीडियो क्रिएटर हो तो आपको एक वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन की जरूरत पड़ती ही है, वीडियो एडिटिंग software की जरूरत पड़ती ही है। तो गाइस मैं कुछ दिनों से जो है कुछ ऐसा एक सॉफ्टवेयर की तलाश कर रहा था जहां पर मैं देखना चाहता था कि क्या ये बिगिनर्स के लिए बेनिफिशियल होगा या नहीं, मतलब बिगिनर्स के लिए जो है वो परफेक्ट होगा या नहीं, वो सीख सकता है या नहीं जल्दी, और वीडियो एडिटिंग परफेक्ट तरीके से कर सकता है या नहीं। तो गाइस ढूंढते ढूंढते मुझे एक सॉफ्टवेयर मिला जहां से आप दोस्तों एकदम इसका जो इंटरफेस है एकदम सिंपल है, आप यहाँ से आराम से अपने वीडियोज को बहुत ही आसान तरीके से, वो भी एकदम हाई लेवल का एक्सपेंसिव लेवल आप जो है यहाँ पे एडिट कर सकते हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को एक वीडियो एडिटिंग software के बारे में बताऊंगा जहां से आप जो है अपने वीडियोज को परफेक्ट तरीके से एडिट कर सकते हो। तो वीडियो के एंड तक देखना, मैं बताऊंगा कौन सा सॉफ्टवेयर है, कैसे इसको यूज करना है, कैसे एडिट करना है, सारा डिटेल ए टू जेड दिखाऊंगा। तो वीडियो के एंड तक देखते रहो, चैनल पर नहीं हो तो या सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं दोस्तों। ये जो है वीडियो एडिटिंग जो सॉफ्टवेयर है ये होता है, ये है लैपटॉप और डेस्कटॉप के लिए। अगर आपके पास पीसी है या फिर लैपटॉप है तो आप इसको इंस्टॉल करना होगा। और ये कौन सा एप्लीकेशन है, कौन सा सॉफ्टवेयर है, चलिए दिखाऊंगा। उसके लिए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर।
आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, ये है वो सॉफ्टवेयर जिसका नाम है is U S editing software, ठीक है, video editing software. तो दोस्तों इसको आप लोग को डाउनलोड करना है, जिसका कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दिया है। आप जहाँ से लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल कर आएगा। तो दोस्तों आपको देखिए यहाँ पे फ्री ट्रायल मिलता है, उसके बाद आप इसको बाय भी कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एक ऑफर चला है जहाँ पर आपको फोर्टी परसेंट ऑफ आ रहा है अगर आप इसको बाय करते हो तो। तो चलिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कितने का ये आता है। तो देखिए यहाँ पे वन मंथ के लिए सोलह सत्रह पॉइंट नाइन सेवन डॉलर आपको लगेगा, वन ईयर के लिए उनतीस डॉलर और लाइफ टाइम के लिए सेवेंटी नाइन डॉलर। तो कुछ इस तरह का इसका प्राइस रेंज है, तो बहुत ही कम है। बाय यहाँ एट्टी डॉलर का आप लोग करोगे तो लगभग से आपको छः हज़ार के करीब में ये सॉफ्टवेयर आपका आ जाता है, जो कि लाइफ टाइम के लिए हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा सस्ता है, ठीक है, ऐसे में बजट में है। तो उसके बाद गाइस यहाँ पे देखिए फ्री ट्रायल में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा सबसे पहले यूज करके कैसे आपको यूज करना है। तो बस इसको फ्री ट्रायल के ऊपर में क्लिक करना है, then आपको इस सॉफ्टवेयर को अपने पीसी पे इंस्टॉल करना है। तो चलिए इसको इंस्टॉल करता हूँ, उसके बाद आपको लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए फिफ्टी सिक्स एम बी का ये जो है इसका फाइल है, अभी ये डाउनलोड हो रहा है। तो चलिए इसको डाउनलोड होने देते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं कैसे आपको इसको करना है अपने पीसी पे इंस्टॉल। तो ये है वो फाइल, यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। सो गाइस इसका फाइल डाउनलोड हो चुका है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, then आपको जो है अपने पीसी पे इसको इंस्टॉल करना है। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। तो कुछ इस तरह का आपको सेटअप आएगा, यहाँ पे यस करना है, then English पे ओके करना है, then यहाँ से आपको करना है next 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 install. तो ये आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे आपके इंस्टॉल होने के बाद आपको कैसे इसको एडिट करना है। सारा जो है ट्यूटोरियल आपको इस वीडियो पे मिल जाएगा।
तो चलिए इसको इंस्टॉल होने देते हैं, फिर आपको लोगों को सारा प्रोसेस बताते हैं। सो गाइस ये हो चुका है इंस्टॉल कंप्लीट, इसको करते हैं फिनिश। अब ये ओपन हो जाएगा। देखिए अब यहाँ से देखिए दोस्तों, इसका एक जो है ये सॉफ्टवेयर मेरे यहाँ पर स्क्रीन पर आ चुका है। इसको चलिए ओपन करते हैं। उसके बाद इसका इंटरफेस दिखाते हैं और सारा डिटेल बताते हैं यहाँ पे आपको कैसा कैसा फीचर्स मिलता है और कैसे अपने आप वीडियो को बहुत ही अच्छे तरीके से एडिट कर सकते हो। तो सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे रेशियो आता है, ठीक है। पोर्ट्रेट में आएगा, वीडियो स्क्रीन आएगा, ट्रेडिशनल आएगा। पोर्ट्रेट में आप अपने instagram Facebook के लिए वीडियो एडिट कर सकते हो, TikTok के लिए कर सकते हो। बाकी यहाँ पे वाइड स्क्रीन के लिए आपको सिक्सटीन is to nine मिलता है, जो कि आपको यूट्यूब वीडियो के लिए ये सब जो है काम देता है। चलिए मैं sixteen is to nine ratio को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद जो है ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कैसा इसका इंटरफेस है। तो अभी आप लोग देख सकते हो गाइस यहाँ पे पूरा इंटरफेस इसका खुल चुका है, जो कि आपको ये सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा ईजी इंटरफेस है इसका और इसका यूज करना बहुत सिंपल है। सब कुछ मैं डिटेल में यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलता है मीडिया, then आपको मिलता है टेक्स्ट, ठीक है। टेक्स्ट में आपको जो है आप बहुत सारे आपको टेक्स्ट मिल जाते हैं। इन टेक्स्ट को अपने वीडियोज़ पे जो है एडिट कर सकते हो, यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको ढेर सारे टेक्स्ट मिल जाते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है फिल्टर्स। फिल्टर्स में आपको बहुत सारे फिल्टर्स मिल जाएंगे, जो कि आप अपने वीडियो को इन्हेंस करने के लिए क्वालिटी को आप इसको इन फिल्टर्स का भी यूज कर सकते हो। उसके बाद गाइस यहाँ से आपको मिलता है ओवरलेज। ओवरलेज के ऊपर में आप जो है इन सारे इफेक्ट्स को लगा सकते हो, जो कि आप लोग देख रहे हो बहुत सारा आपका इफेक्ट्स यहाँ से देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस मिलता है आपको ट्रांजिशंस। ट्रांजिशंस क्या होता है कि एक वीडियो से दूसरा वीडियो जब जंप करता है आपका वीडियो, जब आप एडिट करते हो तो आप उन दोनों वीडियो के बीच में जो है इन ट्रांजिशंस को यूज कर सकते हो, जो कि आपको बहुत सारे यहाँ पर ट्रांजिशंस देखने को मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मिलता है आपको एलिमेंट्स। एलिमेंट्स में आपको बहुत सारे जैसे कि छोटा छोटा लोगो ये सब आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि आप अपने वीडियोस पे यूज कर सकते हो, देख सकते हो। बहुत सारे आपको यहाँ से आइकन्स मिलते हैं, ठीक है। इनको कहते हैं एलिमेंट्स। तो इन एलिमेंट्स को भी आप अपने वीडियो पे यूज कर सकते हो। उसके बाद गाइस यहाँ पे मिलता है म्यूजिक, जो कि आपको बाय डिफॉल्ट इस सॉफ्टवेयर पे आपको ढेर सारे म्यूजिक्स मिल जाते हैं, जिन म्यूजिक्स को आप जो है अपने वीडियो पे यूज कर सकते हो। सिंपली से आपको इस एरो पे ऊपर क्लिक करना है, then in musics को you download कर लेना है, जो भी म्यूजिक आपको यूज करना हो। उसी तरह सारे आपको जो है आपको डाउनलोड ही करना होगा। सब में सब में एरो आपको दिख रहा है, तो ये देखिए एलिमेंट्स में भी आपको एरो दिख रहा है, तो एलिमेंट्स को भी आप यूज कर सकते हो, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से ट्रांजिशन में भी आपको एक ट्रांजिशंस को जो भी यूज करना है, जिन ट्रांजिशंस को उन ट्रांजिशंस को आपको यहाँ से डाउनलोड करना होगा। तो इस तरह से जो है आप इसको यूज कर सकते हो। उसके बाद चलिए मैं आप पूरा डिटेल बताता हूँ आप कैसे इसको जो है एडिट करोगे। तो सबसे पहले आपको आता है इंपोर्ट करने का ऑप्शन। इंपोर्ट का मतलब होता है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से बताना चाहूँगा इंपोर्ट में आप जो है इंपोर्ट करके भी अपने वीडियो को यहाँ पे ला सकते हो, या फिर सिंपली से ड्रैग फाइल करके भी यहाँ पे आप अपने फाइल्स को ला सकते हो। और इसको कहते हैं दोस्तों टाइमलाइन, जो कि आप यहाँ पे सारा अपने वीडियो का देख पाओगे। और ये है स्क्रीन एरिया, जहाँ पर आप एडिट करोगे तो अपने वीडियो को यहाँ पे देख पाओगे। तो चलिए यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ मैं किसी एक वीडियो को। तो इंपोर्ट फाइल पर चलता हूँ।
और मेरा यहाँ पे डेस्कटॉप पे देख सकते हो मैंने वीडियो कुछ रखे हुए हैं, तो उन्हीं को मैं करूँगा इंपोर्ट एच डी वीडियो में। तो ये देखिए एक फ़ाइल यहाँ पे मेरा रखा हुआ है, इसको मैं करता हूँ ओपन। तो ये देखिए ये ओपन हो चुका है। सो गाइस देखिए ये एक वीडियो यहाँ पे था, तो ये वीडियो यहाँ पे आ चुका है। एक दो वीडियो और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ताकि मुझे एडिट करने में समझ में आए कि कहाँ से क्या हो रहा है। तो चलिए कुछ और वीडियोज़ को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो ये कुछ एक, एक स्क्रीन रिकॉर्डर है, तो इसको भी मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे दो वीडियो आपके सामने आ चुका है। मैंने दो वीडियो को सिलेक्ट किया था, तो इसको यहाँ से करते हैं ऐड, तो ये आपका टाइमलाइन पे ऐड हो जाएगा। तो ये देख सकते हो ये टाइमलाइन पे आ चुका है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इस वाले स्क्रीन वाले रिकॉर्डिंग को भी लाना है, तो इसको देखिए टाइमलाइन का आप छोटा बड़ा भी कर सकते हो। सिंपली से आपको इस तरह से ड्रैग करना है अपने एरो को लेने के बाद, और यहाँ से देखिए फाइल को ऐड करके भी यहाँ ला सकते हो या फिर इस तरह से ड्रैग करके भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो चलिए मैंने इसको ड्रैग करके ऐड कर लिया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए ये रहा एक वीडियो जो कि आप लोग देख रहे हो यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है। अब देखिए यहाँ पे आप बीच पे जो है इस तरह से मान लीजिए कुछ अननेसेसरी पार्ट है स्टार्टिंग में, तो इसको मुझे जो है मान लीजिए कट लगाना है, तो सिंपली से मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे देखिए कट वाला एक सिंबल मिलता है, यहाँ पे कट लगा दीजिए। तो ये जो है आपका वीडियो दो पार्ट में कट हो जाएगा। सो गाइस अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक दो कट लग चुका है, दो पार्ट में ये वीडियो डिवाइड हो चुका है। तो मान लीजिए इस ये अननेसेसरी पार्ट को डिलीट करना है तो सिंपली से क्लिक करके यहाँ से डिलीट बटन पे क्लिक कर देना। तो ये देखिए यहाँ पे कट चुका है। अब दोस्तों मान लीजिए इसके ऊपर मुझे टेक्स्ट डालना है, तो मुझे जाना है सिंपली से टेक्स्ट के ऊपर में, और आपको यहाँ से ढेर सारे टेक्स्ट मिल जाते हैं। तो चलिए मैं एक टेक्स्ट को डाउनलोड करता हूँ और आपको दिखाता हूँ यहाँ पे टेक्स्ट कैसे डालना है। वैसे तो आप लोग बहुत सारा चीज़ें बताया है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बता रहा हूँ कैसे आपको एडिट करना है अपने वीडियोज को। तो ये देखिए ये हो गया है डाउनलोड। ये देखिए यहाँ पे टेक्स्ट आ चुका है। यहाँ पे डबल टैप करने से आपका जो है ये आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करके आप यहाँ से आप इसको एडिट करके कुछ भी लिख सकते हो, लाइक जो भी आपका मन हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया manoj dey. तो इस तरह से आप इसको टेक्स्ट को डाल सकते हो। टेक्स्ट को इधर से कर्सर को प्रेस करके इधर से आप कहीं भी इसको ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से आप यहाँ से टेक्स्ट लगा सकते हो। टेक्स्ट हो गया। अब दोस्तों यहाँ से मान लीजिए फिल्टर लगाना है तो फिल्टर भी आपको मिलता है ढेर सारा। तो मान लीजिए यहाँ पे आपको फिल्टर लगाना था, आप फिल्टर को भी ऐड कर सकते हो इस तरह से। तो ये देखिए ये फिल्टर यहाँ पे लग चुका है। अब यहाँ से आप देखोगे तो ये चेंज हो चुका है पूरा कलर वीडियो का, और इसका रियल कलर इस तरह का है। ये है फिल्टर। तो इस तरह से गाइस आप यहाँ से फिल्टर भी लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से ओवरलेज पे आप जो है ये ओवरलेज लगा सकते हो, जो कि आप देख रहे हो CAMERA का आइकन आ जाएगा इस तरह से, कुछ बहुत कुछ है यहाँ पे। तो इस तरह से आप जो है यहाँ पे ओवरलेज भी लगा सकते हो। तो ये देखिए जैसा लग रहा है यहाँ पे CAMERA पे रिकॉर्ड हो रहा है। तो इस तरह से आपको ढेर सारे ओवरलेज मिलते हैं। उसके बाद ट्रांजिशंस मिलता है। ट्रांजिशंस आपको दो वीडियो के पार्ट के बीच बीच में लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप मान लीजिए मेरा एक स्क्रीन रिकॉर्डर है और एक अपना खुद का वीडियो है। तो यहाँ पे देखिए एक दो कट लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप जो है ट्रांजिशंस लगा सकते हो बीच में। तो चलिए मैं यहाँ पे ट्रांजिशन लगा के मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जब चेंज होगा तो ये ट्रांजिशंस मैंने एक डाउनलोड करके रखा हुआ था।
तो मान लीजिए मुझे इसको लगाना है तो इसको चलिए डाउनलोड करते हैं। ये देखिए यहाँ से इस तरह से आप ड्रैग करके भी इसको लगा सकते हो बीच वाला पार्ट पे। यहाँ पे मैंने लगा दिया। अब जब ये वीडियो यहाँ से जब क्रॉस करेगा तो देख सकते हो यहाँ पे ट्रांजिशंस आएगा। तो ये रहा, ये देखिए ये है ट्रांजिशन। तो आप यहाँ से इस तरह से ट्रांजिशंस भी लगा सकते हो। उसके बाद दोस्तों एलिमेंट्स, एलिमेंट्स पे आप ढेर सारे एलिमेंट्स आपको मिल जाते हैं, जो कि आप एलिमेंट्स को भी अपने वीडियो पे यूज कर सकते हैं। आपको ढेर सारे एलिमेंट, जैसे काउंटडाउन वाला एलिमेंट है, तो काउंटडाउन आप लोग जैसे देखते होंगे बहुत सारे वीडियो पे काउंटडाउन्स आता है, तो उसी तरह आप यहाँ से काउंटडाउन्स को भी लगा सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे एक और काउंटडाउन है, इसको मैं डाउनलोड करता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे इसको यूज करना है। वो काउंटडाउन जो था वो प्रीमियम वर्जन में अवेलेबल है, ठीक है। तो इसको मैं यूज करके दिखाता हूँ। तो यहाँ से आपको सिंपली से ऐड कर देना है। तो ये देखिए यहाँ पे ये काउंटडाउन लग चुका है। जब ये वीडियो यहाँ से क्रॉस करेगा तो यहाँ काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देख सकते हो काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप इन काउंटडाउन्स को भी यूज कर सकते हो। बहुत सारे एलिमेंट्स आपको मिल जाते हैं, इन एलिमेंट्स को अपने वीडियो पे यूज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से म्यूजिक आता है, जो कि म्यूजिक भी आप अपने बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए यूज कर सकते हैं इन म्यूजिक्स को, ठीक है। ये म्यूजिक्स आप अपने वीडियो के किसी भी बैकग्राउंड के लिए यूज कर सकते हो। सिंपली से इसको ड्रैग करना है या फिर ऐड कर देना है। इस तरह से ऐड के ऊपर में प्रेस करोगे तो ये म्यूजिक आपका ऐड हो जाएगा टाइमलाइन पे, ठीक है। तो ये देख सकते हो यहाँ पे म्यूजिक आ चुका है। तो ये देखिए मैंने थर्ड टाइम यहाँ पे म्यूजिक लगाया है क्योंकि ये लॉन्ग वीडियो है। तो इसको आप अपने ड्रैग करके यहाँ से स्टार्टिंग पार्ट से भी म्यूजिक को लगा सकते हो। तो इस तरह से आपको बहुत सारा यहाँ से म्यूजिक भी मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हो आप बैकग्राउंड में ये म्यूजिक चलना शुरू हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप जो है अपने वीडियो पे म्यूजिक लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं और कुछ दिखाऊँ आप लोगों को, इसका सारा फंक्शन मैं दिखा देता हूँ कैसे आपको अपने वीडियो के लिए इसको यूज करना है। तो चलिए इसको छोटा कर देता हूँ मैं वीडियो को। तो ये रहा। उसके बाद दोस्तों म्यूजिक हो गया, सारा कुछ मैंने दिखा दिया। अब दोस्तों बात आती है एक्सपोर्ट करने की। तो एक्सपोर्ट के ऊपर में आपको सिंपली से प्रेस करना है। Then आप अपने इस वीडियो को सेव कर सकते हो किसी भी फॉर्मेट में, like M P four, A V I, W M V, M K V, move, ठीक है। आपको बहुत सारा जो है यहाँ पे मिल जाता है। तो एम पी फोर पे क्लिक करते हैं। उसके बाद ये देखिए आपको इस वीडियो का नाम लिखना है। Then यहाँ पे आउटपुट फोल्डर यूज करना है। उसके बाद यहाँ आउटपुट सेटिंग में आप अपने वीडियो को रेजुलेशन को चेंज कर सकते हो और ड्यूरेशन यहाँ पे आपको दिख रहा है एक मिनट चालीस सेकंड का है। तो यहाँ से आप अपने वीडियो का यहाँ पे नाम भी लगा सकते हो। तो जैसे ये है, इस तरह से मैंने कर दिया सेव। उसके बाद यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो एक्सपोर्ट करोगे गाइस तो ये फ्री वर्जन है, जहाँ पर आपको एक वाटरमार्क देखने को मिलेगा। अगर आपको वाटरमार्क रिमूव करना है तो आपको यहाँ से सिंपली से अपग्रेड के ऊपर में प्रेस करके आपको इसके लाइसेंस को परचेज करना होगा, जो कि एक्टिवेट कर सकते हो या फिर इवेलुएट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है इसका प्रीमियम वर्जन भी ले सकते हो, जो कि मैंने आपको रेट पहले ही दिखा दिया था। तो ये रहा, मैं चलिए इसको एक्सपोर्ट करता हूँ। तो इसको मैं कर लेता हूँ अपने डेस्कटॉप में।
डेस्कटॉप कर लिया, एक्सपोर्ट। तो ये देखिए एक्सपोर्ट जब आप करोगे तो आपको वाटरमार्क हटाने के लिए आएगा। सबसे पहले एक्टिवेट करने के लिए आप अगर इसका लाइसेंस परचेज करना चाहते हो या फिर आप इवेलुएट के ऊपर में प्रेस करोगे तो आपका जो है ये वाटरमार्क के साथ ही जो है ये एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो चलिए ये एक्सपोर्ट टाइम जो है आपका जितना बड़ा वीडियो होगा उस हिसाब से लगता है। आपका जितना छोटा वीडियो होगा एक्सपोर्ट टाइम उतना कम लगेगा, आपका बड़ा वीडियो होगा बड़ा टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा। तो चलिए इसको एक्सपोर्ट करते हैं, उसके बाद वीडियो को मैं दिखाता हूँ ये कैसा एडिट हुआ है। सो गाइस ये देखिए एक्सपोर्ट कंप्लीट हो चुका है, इसको करते हैं प्ले। तो आप लोग मैं दिखाता हूँ इसको प्ले करके ये किस तरह का वीडियो होता है। ये देखिए यहाँ पे वीडियो पे देखिए ये बहुत सारे इफेक्ट्स आ रहे हैं। बाकी आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे वीडियो एडिटर के एक यहाँ पे जो है आपको वाटर मार्क दिख रहा है। ये वाटर मार्क हटाने के लिए आपको इसको परचेज करना होगा। उसके बाद ये देखिए मैंने इसको एडिट किया था तो बहुत सारे काउंटडाउन ये सब देखिए काउंटडाउन मैंने लगाए थे यहाँ पे, ठीक है। ये ट्रांजिशन हो गया, उसके बाद काउंटडाउन हो गया। तो इस तरह से मैंने इसको एडिट किया है। तो गाइज वीडियो का जो ये इस वीडियो एडिटर का जो सॉफ्टवेयर है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर दिया है, जाकर के डाउनलोड कीजिए, यूज कीजिए। और अगर इसको बाय करना चाहते हो तो फोर्टी परसेंट का ऑफ है, जाकर के बाय भी कर सकते हो। तो उम्मीद करूँगा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।